नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों एक ज़रूरी जानकारी मैं आपको दे दूं। काफ़ी लोग, काफ़ी सब्सक्राइबर्स हैं जो अभी मेंबरशिप ले रहे हैं, तो मैं आपको जिन्होंने भी मेंबरशिप नहीं ली है उन्हें मैं बता दूं कि यदि आपको अर्जेंट लगता है मुझसे बात करना है, यदि आपकी कोई भी प्रॉब्लम है जिसका आप सॉल्यूशन चाहते हैं बहुत ही जल्दी, बहुत ही अर्जेंट, तो आप भी मेंबरशिप को चालू कर सकते हैं। दोस्तों हम लाइफ में बहुत परेशान हो जाते हैं, ढेर सारी चीज़ों से, ढेर सारी समस्याओं से हम हारने लग जाते हैं लाइफ में। कभी कभी हमें पता ही नहीं होता है दोस्तों कि हमारे घर के अंदर कई एक ऐसे पेड़ पौधे, कई वृक्ष, उनकी जड़ें जो हमारे घर में ही होती हैं और हमें उसकी शक्ति का पता नहीं होता है कि ये चीज़ सच में इतनी पावरफुल है, मेरे ही घर में थी और मैंने इसका यूज़ नहीं किया। आपने खुद दोस्तों कभी नोटिस किया होगा, जैसे कभी कोई आपको कहता है कि आप इस चीज़ को ऐसे यूज़ कर लेना, ये काम बन जाएगा, और तब आपको लगता है ओहो ये काम ऐसे हो सकता था, बोलो मुझे अभी तक पता ही नहीं था। ऐसा होता है ना दोस्तों। ढेर सारे जो वेल हैं जो जिन्हें घर में लगाने से संपत्ति आती है, जैसे कि मैंने अपराजिता वेल का बताया, शंखपुष्पी का, काफ़ी जैसे सफ़ेद आंकड़ा यदि आपके घर के अंदर है, कोई भी टोना टोटका ये सब कुछ गलत चीज़ें आपके घर के अंदर नहीं आ सकती। ढेर सारे दोस्तों मैंने डाली है वीडियो। यदि आपको ज़रूरी लगता है कि नहीं मुझे मेरे घर में ये चीज़ है और इसका क्या रिज़ल्ट आता है, इसका क्या परिणाम आता है हमारी लाइफ में, तो आप चैनल पर जा सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं उसे। आज जो उपाय मैं आपको दोस्तों बताने जा रही हूँ बहुत ही साधारण है। ये पौधा सभी के घर में होता है, लगभग लगभग सभी के घर में होता है, शायद ही कोई ऐसा घर हो जहाँ पर ये पौधा ना हो। और इसमें दोस्तों ढेरों उपाय होते हैं, शायद आपको पता ना हो, लेकिन ढेर सारे उपाय होते हैं इस पौधे पर। तो दोस्तों मैं बता दूं, जो नए नए व्यूवर्स आ रहे हैं मेरे चैनल पर, मेरे वीडियो की पहले पहली बार विजिट ले रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही करें दोस्तों। यदि आपको जानकारी अच्छी लगती है तो लाइक करने में दोस्तों कहीं भी आप कभी कंजूसी ना करें। और दोस्तों सच में यदि आपको लगता है कि ये जानकारी पाकर मैं धन्य हो गया या अच्छा हुआ मुझे ये जानकारी मिली, चलो मैं भी कभी ये करूँगा ट्राई। ज़्यादातर लोग ट्राई करते हैं, विश्वास के साथ बहुत कम लोग काम करते हैं, तो आप इसे शेयर कर सकते हैं, आपके थ्रू भी किसी न किसी का भला हो जाएगा।
तो दोस्तों बहुत ही साधारण सी बात है, बहुत साधारण सी बात है। आपने देखा होगा तुलसी का पौधा, तुलसी के पौधे में इतनी पॉजिटिविटी होती है दोस्तों कि वो जहाँ होता है उससे कितने दूर तक कोई नेगेटिविटी नहीं आती, उस घर के अंदर नेगेटिविटी नहीं आती है। कितने ही ऐसे कीटाणु हैं, जहरीली चीज़ें हैं जिसका तुलसी की सिर्फ हाजिरी मात्र से उसका अंत आ जाता है। तुलसी का पौधा दोस्तों बहुत ही चीज़ों में बहुत काम आता है। मैं आपको बता दूं, यदि आपको पता हो, जैसे किसी कन्या की शादी नहीं हो रही है, लड़की हो या लड़का हो, तो तुलसी के पौधे में उसकी जड़ में यदि 5 गुलाब वो गाड़ दे हर शुक्रवार, मतलब कम से कम जैसे 5 शुक्रवार ये विधि को करे, तो उसकी शादी के संजोग बनने लग जाते हैं। पति पत्नी की दोस्तों यदि आपस में नहीं बन रही है, घर में लड़ाई झगड़ा रहता है, तो पति पत्नी साथ में यदि तुलसी को जल अर्पित करते हैं दोस्तों, तो कभी आपके घर में कलह नहीं होगा। तुलसी के पौधे के आगे दोस्तों यदि घी का दिया लगता है, साक्षात माता तुलसी आपको आशीर्वाद देती है धन और संपत्ति के लिए। तुलसी की जड़ दोस्तों यदि आपने धारण कर रखी है, कोई भी भूत प्रेत पिशाच आपको परेशान नहीं कर सकते। तुलसी के पौधे में दोस्तों हजारों तरह के टोने टोटके होते हैं। कभी आप दोस्तों यदि बहुत ही, जैसे आपके घर में कोई पूजा पाठ है, कहीं आपको बाहर जाना है घूमने फिरने के लिए, कहीं आपको कोई तीर्थ स्थान में जाना है, और आपको जो भी महिलाएं हैं, माताएं हैं, बहनें हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे उनका पीरियड्स आ रहा है, तो दोस्तों 1.25 रुपया ले लें। अब तो जैसे 1.25 रुपया नहीं बन पाता है तो 1 रुपया ले लें। तो 1 रुपया लेकर के आप माता तुलसी की जड़ में गाड़ दें। जहाँ पर तुलसी का पौधा हो वहाँ की मिट्टी थोड़ी सी आप हटा लें और रुपया आप वहाँ पर गाड़ दें, मिट्टी के नीचे गाड़ दें और हल्के से उससे दबा दें, और वहाँ आप कह दें कि इतने दिनों के लिए मैं बाहर जा रही हूँ, पीरियड्स नहीं आने चाहिए, मेरे घर में पूजा है, मुझे पूजा में बैठना है और मुझे डर है पीरियड्स का, मैं दवा लेना नहीं चाहती। आप देखना आप पीरियड्स में नहीं होंगे। ये 100% सही बात है दोस्तों, और कर लेने के लायक है। आप करके देखिएगा, करके देखिएगा, आपको भी विश्वास होगा कि हाँ किसी ने कभी मुझे बहुत अच्छी जानकारी दी है जो लाइफ टाइम एक या दो बार नहीं, लाइफ टाइम आपके काम आ सकती है। बिना दवाई लिए सिर्फ आप 1 रुपया तुलसी की जड़ में गाड़ दें, मिट्टी हटा करके, और वहाँ आप तुलसी माता से प्रार्थना करें, इतने दिनों के लिए मुझे इस तीर्थ में जाना है और मुझे इस चीज़ का डर है पीरियड्स होने का। तो आप देखेंगे कि आपको बिल्कुल शांति मिल जाएगी। उतने दिनों तक आप पीरियड्स में नहीं होंगे। जब आप पूजा से उठ जाते हैं या आप जब बाहर जा कर के वापस आ जाते हैं कहीं तीर्थ में या जो भी आपका काम हो, उसके बाद आप उस पैसे को, जो भी पैसे आपने गाड़े हों तुलसी के नीचे, उसे निकाल करके और जैसे गोली है, बिस्किटें लेकर के आप छोटे बच्चों में बांट दें। नेक्स्ट टाइम फिर आप इस उपाय को करो और आप देखोगे दोस्तों, आप इस उपाय को करके देखें, इसका रिजल्ट कितना ज़्यादा पॉजिटिव है। और दोस्तों ढेरों उपाय हैं, ढेरों उपाय। यदि आप सुबह उठ करके खाली मुंह 2 काली मरी, काली मिर्च और दोस्तों 5 पत्ते तुलसी के आप लेते हैं बासी मुंह, कभी आपको बुखार नहीं आएगा। ढेर सारे उपाय हैं, मैं आपको कितने कितने बताऊं, ढेर सारे उपाय, जितना मैं बताऊंगी उतना ही कम है। वैसे आज दोस्तों मैं आपको जो उपाय बताने जा रही हूँ बहुत ही साधारण है और करने के लायक है, करने के लायक है। हम सब जानते हैं दोस्तों, तुलसी का पौधा जुड़ा हुआ है भगवान विष्णु से। वृंदा, तुलसी का दूसरा नाम वृंदा भी है। आप जानते होंगे भगवान श्री हरि की कहानी माता वृंदा के साथ किस तरीके से जुड़ी हुई है, कैसे भगवान विष्णु शालिग्राम बनकर रहते हैं तुलसी में, क्यों रहते हैं, शायद ये कहानी आप सबको पता होगी। काफ़ी दोनों क्लोज हैं, तो दोनों पति पत्नी है, क्लोज नहीं है, पति पत्नी ही है। तो दोस्तों भगवान विष्णु, इनकी पूजा आप करते हैं गुरुवार से, गुरु ग्रह से जुड़े हुए हैं। जैसे हम आपको हमेशा बताते हैं, गुरु ग्रह से जुड़ी हुई कोई भी प्रॉब्लम यदि आपको है तो आपको दोस्तों पीली चीज़ों का दान करना है। हल्दी की माला चढ़ाएं भगवान श्री हरि को, आपके सारी तकलीफ दूर हो जाएगी। तो दोस्तों गुरुवार के दिन आपको क्या करना है, माता तुलसी में थोड़ा सा कच्चा दूध चढ़ाना है। बिल्कुल थोड़ा सा ही चढ़ाएं, ऐसा नहीं कि पौधा छोटा हो और आप बहुत ज़्यादा दूध चढ़ा दें और पौधे को कोई नुकसान हो, ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। बिल्कुल थोड़ा सा दूध चढ़ाएं, कच्चा दूध थोड़ा सा, और उसके बाद आप जल चढ़ाएं और घी का दिया लगाएं, उन्हें धूप दिखाएं। आपके घर में कैसी भी समस्या होगी, कैसी भी समस्या होगी धन से संबंधित, लक्ष्मी से संबंधित, वो दूर हो जाएगी। कभी कभी दोस्तों ऐसा लगता है कि कोई एक क्रिया करने में हमें कभी थोड़ा समय लगता है, तो आप पेशेंस रखें, थोड़ा सा धीरज रख करके आप जो भी बता रही हूँ उसे आप सिर्फ फॉलो करें। फिर से रिपीट करूँ दोस्तों, गुरुवार के दिन कच्चा दूध माता तुलसी को अर्पित करें, जल चढ़ाएं, धूप दिखाएं, तांबे के लोटे में लेकर के आप उन्हें जल चढ़ाएं। जल आप तांबे के लोटे में लें और रिजल्ट दोस्तों आप खुद देखेंगे। कितने कितने दोस्तों मैंने जिन्हें बताया जो निसंतान थे कि सोमवार के दिन नहा धोकर स्वच्छ होकर के कोई भी माता है, बहन है, जो भी लेडीज है, अगर माता तुलसी में जल अर्पित करती हैं तांबे के लोटे से, तो जो संतान संबंधित जो भी प्रॉब्लम होती है वो बहुत जल्दी दूर हो जाती है। सोमवार के दिन इतना अवश्य ही करें। अमावस्या के दिन कभी भी सिर में पानी ना डालें। मंगलवार के दिन किसी को भी पैसे उधार ना दें और मंगलवार के दिन सिर में पानी ना डालें। संतान से जुड़ी हुई जो भी समस्या है उसका भी बहुत जल्दी निदान हो जाता है। तो माता लक्ष्मी के लिए दोस्तों आप गुरुवार के दिन तुलसी के पौधे में कच्चा दूध अवश्य ही चढ़ाएं, घी का दिया अवश्य ही लगाएं। दोस्तों कर लेने के जैसा है, करके देखें। यदि कोई चीज़, कोई बात आपकी समझ में ना आती हो तो पूछे अवश्य। करते रहें, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।